पूरी तो चैसे बीटेट अधिक रिब्सकोड मेर और स्थक्राइब के ने यह विश्टू पाइब और स्था रहा है तो महारा कार्परेशन का टोटल कैपेक्स का होटले है 156.75 क्रोट पर उसमें हमारे दो कंपोनेंट हैं एक न्यू वर्क्स है और एक जो पीशे आंगोइंग बर्ष होते हैं तो उसका आंगोइंग बर्ष में हमारा 99.92 क्रोट के काम चल रहे हैं और उसके 50% हमें फंद्स रिलीज हो गया है ऐसे न्यू वर्क्स के जो हमारा काम है उसके भी हमें 50% फंद्स रिलीज हो गया है पोटल एलोकेशन हमारी 156.75 क्रोट थी उसके गेश हमें 77.11 क्रोट रिलीज हो गया है जानकि 50% हमें रिलीज हो गया है और वो यह पहली बार हुआ है इस साल कि हमें जो फंद्स हैं वो एंडिंग वीक आफ में रिलीज हो गया है इनिशली जो लाजा से पहले ये फंद्स हमें एंडिंग जुलाई न फस्ट वीक आफ अगस्त में रिलीज होते थे जिसे हमें टेंडरिंग करने में उसका अलाट्मेंट करने में काफी टाइम लगेता था वो एंडिंग अक्तूबर में मैचूर होती थी हमें तो इस साल जैसे हमारे फंद्स अभी आगे हैं एंडिंग में तो हमने इसी की टेंडरिंग की भी पराश से शुरू कर दिए और होफुली इस भीक में वारे जितने भी टेंडर है सारे फ्लोट हो जाएंगे और एंडिंग जून तक सारे अलाट्समेंट हमारी कम्प्लीट हो जाएगी और फिर्स भीक आप जुलाई से हमारे सारे काम दो शुरू हो जाएगे तो इस बार हमें जो ट्रेक्शन थी हमारे अनलर मेर साब की हमारे जितने में स्टाफ ने मल्की शुरू से ही एंडिंग फर्स्ट एप्रिल से ही काम शुरू कर दिया और एस्टमेट बनाके प्लान टाइमली बेज के और इनकी एफर्ट से पहली बार इतनी चल्दी फांट हमारे पास आए तो बाकी आब आगे मेर साब दाएंगे इतना मैं पूरी जम्मू मुन्फुल कार्पेशन को कमिशनर से लेकर सफाई साथी तक सब को मुबार्ख भा दूँगा कि जिन्हों ने इस वार एफर्ट करके स्पेशली हमारी इंजिनरिंग विंग जिसकी अद्यक्ष्टा करते है सुम्रियाजि कि इस्पार हमारा मे में हो गया अगर कामनले में भाषा के काम करवाने हैं उसके लिए हमें कितना समय मिले उसके लिए हमने इस बार पूरी फ्लैनिंग करी थी है उस समय के लिए हमें पहले जो फांट साते थे वह होते थे एगस के मीहने में और सप्टेंबर में हमारी अस्टिमेशन होती थी खथी अक्टूबर में टेंडर लगते खें ऊह करिद नममबर में मैं होती थी तो फिर्णे विक हमारे होने के कगार पे होते थे but this time it has happened कि में के last week में ही हमें 50% पूरी हमारी आउटले जो है बजड का वो मिल गया इससे क्या हो गया अभी हमें 10 महिने मिल गए काम करने के लिए और सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने इनको यह कहा अगर मोदी जी पार्लेमेंट बनाते हैं साड़े 900 क्रोड की तो वो 20 साल लगाते हैं तो 70-70 लाक जो हमने एक वाड में दिया है उसको काम करने में स्वांब दे यह हमें कवर करना चाहिए लागी नहीं मिने आठ मीने उसमें भी में चार मीना कर दिये जि इतना पर काम आरा होगा वह कार मिने में हम की किया है नश सक्ष值 पहले कर लिए वो पैसा जिससे हमें लोगों के काम करवाने थे वो अर्लीज होता था 1.43 अर्लीज नहीं उसका एक्सपेंडिचर वो खरच कितना हुआ 25 वाड़ों पर 1.43 और 2019 में हुआ 1.63 20 में हुआ 8 करोड 21 में हुआ 38 करोड और 22 में हुआ 107 करोड और इस वार का हमारा टार्गेट है 150 करोड और जिस लिके से हमारा यहां से पूरी परसासनिक परनाली काम कर रही है मुझे कोई इसमें संदे नहीं है कि हम 156 करोड का काम कर पाएंगे इन टाइम उल्टा हम उससे ज़्यादा पैसा डिमांड करेंगे कभी एक इंट्रीम बजट भी आता है और इस सबसे क्या दिख रहा है इस सबसे यह दिख रहा है जो मोदेजी का उदेशे है मीनिमम गवर्नमेंट मैक्समम गवर्नेंट उसे पैटरन पर जे एम सी काम कर रही है डिसीजन मेकिंग और प्लैनिंग अच्छी होने के कारण लोगों को अच्छे काम और गुनवक्ता के साथ भी होंगे और साथ में टाइम बोर्ण होगे डिसीज़ए वेरी वेलकम स्टैप एंड आई कंग्रेचिलेट जम्मु मुश्मिल कारपरेशन एस पर आज जम्मुवाइट्स अच्छ क्या मेरे करो बांदू